दोस्तों Microsoft के इस अमेजिंग वीडियो में आप सभी का स्वागत है ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी important होने वाला है जहां पे हम आज सिखेंगे loan installment calculation कैसे करते हैं फिलाल अभी अभी यहां पे आप देख रहे हैं कि serial number है कुछ customer का नाम है उसी ही customer का कितने किसने amount लिया है वो है interest rate है duration है बाकी हमको निकालना क्या है कि interest total amount then installment month में क्या होता है वो निकालना है यहां पे तो सबसे पहले हम यहां पे interest निकालने के लिए हम यहां पे देंगे is equal to this into this और simply यहां पे हम इंटर करेंगे तो एक बेक्ति का यहां पे interest आजाएगा तो सबी बेक्ति के निकालने के लिए simply हम इसको निचे तक drag कर देंगे तो सबी का interest आजाएगा अब यहां पे total amount निकालने के लिए simply हम यहां पे आएंगे is equal to देंगे interest plus total amount या आप loan amount बोल सकते हैं और simply हम यहां पे इंटर करेंगे तो total amount आजाएगा with interest के साथ फिर यहां उसी शेल में जाएगे और निचे तक drag कर देंगे तो सबी में interest के साथ total amount आजाएगा दिन हम बात करते हैं installment निकालने के लिए simply हम इस शेल में आएगे is equal to देंगे total amount भगा duration अब यहां पे आप देखेंगे की duration जो है वो year में है तो year में से हमको month में convert करना परेगा तो इसके लिए simply हम यहां पे divide देंगे और 12 टाइप करके इंटर करेंगे तो installment आजाएगा सब भी के निकालने के लिए फिर से उसी सेल में हम जाएगे और नीचे तक drag कर देंगे तो सब ही बैकती का यहां पे installment आजाएगा आई हो यह छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए मैंने प्रेजेंट किया हूं आपको जरू अचा लगा होगा तो प्लीज लाइक कर दे चैनल पर नहीं आएगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें हम मिल रहे हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई एस्टेश एफ हुआ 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 है